Nainital को बाय बाय करते हैं और निकलते हैं।
हम लोग ना इस समय हल्द्वानी हैं और हल्द्वानी से बरेली होते हुए जाएंगे।
अगर आप भी चाहते हो ना, ये जो गाड़ी खड़ी है ना, अगली बार इसमें ट्रिप हो ना। हमने आज एक रिकॉर्ड बनाया है अपनी डिस्ट्रिक्ट की तरफ से।
तो hey guys, what is up, welcome back to the new vlog. 12 बजे जो थे हम निकले थे हिमालय व्यू पॉइंट से एंड 12:30 बज रहा है, हम Nainital पहुंच चुके हैं। एंड अब जो होगा हमें सीधे अपनी बाइक को खींचना है Nainital से लेके हरदोई तक के लिए। तो सागर दादा भी वही मैप पे देख रहे हैं कि कहाँ से लोकेशन है, क्या करना है, कैसे करना है। तो बस निकलने वाले हैं अब हम। एंड अब जो है और भी ज़्यादा मज़ा आएगी क्योंकि पहली बार इतना लंबा डायरेक्ट खींचने वाले हैं हम लोग गाड़ी को। तो दादा Nainital को बाय बाय करते हैं और निकलते हैं। चलो Nainital को बाय बाय करते हैं, निकलते हैं। सच में बहुत ही प्यारी लोकेशन है यार, बहुत ही प्यारी। बोलो सियापति रामचंद्र की जय। अब अपनी यहाँ से जो है पूरी जर्नी स्टार्ट करते हैं जो कि होगी हरदोई तक की। कांड हो गया गाइस, हम ना थोड़ा आगे चले गए एंड हम अपना हेलमेट यहीं पर भूल गए। ये देखो ये पड़ा हुआ है हमारा हेलमेट, हेलमेट ही भूल गए, क्या बताएं गाइस। बताओ हेलमेट ही भूल गए, ज़्यादा जोश जोश में।
पता है अभी रिसेंटली मैंने एक जगह पे पढ़ा हुआ देखा, बोर्ड पे लिखा था इसको मतलब सरोवर नगरी कहते हैं।
हाँ, किसको? इसको Nainital को सरोवर नगरी। यहाँ कुछ ज़्यादा ही होंगे वो पॉन्ड।
तो बहुत सारे, तो मतलब 7 ताल है।
यहाँ पे 7 ताल भी इसी में तो आता है शायद, 7-8 ताल, भीम ताल, ये सब Nainital में ही आता है।
एक बार फिर से बहुत ही लंबी अपनी Ride चालू हो चुकी है यार। सच में बहुत ही प्यारी जगह थी Nainital. एंड देखो अब ना जल्दी Nainital फिर से आएंगे अपनी पूरी फैमिली के साथ।
कंटिन्यू कौन करेगा।
और गाइस ये देखिए बादल जो है यहाँ पे बिल्कुल नीचे और कितने प्यारे लग रहे हैं। इसी बादल ने ना सूरज मामा को पूरा ढक दिया है एंड इधर अपने साइड में पूरा अंधेरा हो रखा है एंड उधर पहाड़ साइड में देखो पूरी धूप निकली हुई है। मौसम अब बड़ा ही मस्त हो गया है। एंड वो जो सामने आपको पूरा रास्ता दिख रहा है ना, अब हमको इसी रास्ते पे पूरा जाना है।
बहुत ही मजा आई सच में, मतलब कि हम लोग जम्मू गए हैं, वैष्णो देवी गए, मतलब वैष्णो देवी का तो अलग ही सीन है वहाँ, मतलब वहाँ जितना अच्छा लगता है वहाँ तो अलग ही फील होता है। बट पहली टाइम ऐसा था कि बाइक पे इतनी लंबी Ride, बाइक पे पहाड़ों पे बैठे हैं ना, तो बिल्कुल मज़ा आ गया। गाइस ये देखिए, ये जो बादल है ना, मतलब कि पहाड़ इससे ऊंचे हैं, बादल जो है पूरे पहाड़ पे आ रहे हैं। इधर नहीं है इतने ज़्यादा, बट वो जो सबसे ऊंची चोटी है ना, वो जो है पूरी बादलों से घिरी हुई है।
गाइस जब आप Nainital जाते हैं ना तो रास्ते में एक आर्यभट्ट की ऑब्जर्वेटरी भी पड़ती है जो कि है इंडिया की सबसे बड़ी ऑब्जर्वेटरी।
सागर दादा ना इसके बारे में बहुत अच्छे से जानकारी, तो सागर दादा बताएंगे।
देखिए इंडिया की ये सबसे बड़ी ऑब्जर्वेटरी है और मेरा बचपन से सपना था कि कभी मैं आऊँ। आज टाइम की कमी के चलते मैं यहाँ आ नहीं पा रहा हूँ, लेकिन अगर आप कभी भी इधर आते हैं ना तो थोड़ा सा टाइम यहाँ के लिए ज़रूर निकालें, ठीक है? तो आपको एक अनोखी दुनिया की सैर करने को मौका मिलेगा।
हम लोग जब यहाँ आ रहे थे तब भी हम लोग हल्द्वानी से आए थे, लेकिन तब जो था हम हल्द्वानी के थोड़े आउटर एरिया से निकल आए थे। बट अब हम लोग जो जाएंगे वो जाएंगे बरेली वाले रूट से, जो कि सबसे पहले हमें जाना होगा हल्द्वानी, फिर पूरा हल्द्वानी क्रॉस करते हुए बरेली होते हुए अपने घर जाएंगे।
लैंडस्लाइड यार कितनी गहरी गहरी है, मेरे को ना सच में लैंडस्लाइड से बहुत ज़्यादा डर लगता है यार।
बस अभी पहाड़ों से उतर के आए हैं एंड इस समय ना हम लोग हैं काठगोदाम में एंड अब हम लोगों को जाना है हल्द्वानी। हल्द्वानी होते हुए बरेली जाना है एंड बरेली ना गाइस यहाँ से है 103 किलोमीटर।
और अब ना पहाड़ों को बाय बाय करते हैं क्योंकि आगे ना हमारा पूरा मैदानी इलाका है। तो काठगोदाम पार करने के बाद इस समय हम हल्द्वानी में चलना है। यही है मेन हल्द्वानी सिटी एंड हम लोगों का ये प्लान है कि हल्द्वानी से हम लोग जाएंगे सीधे बरेली एंड बरेली से शाहजहाँपुर एंड शाहजहाँपुर से हरदोई। तो मतलब कि पूरा एक सीधा रूट है, इसी पे हम लोग जाएंगे। ये चौराहा ना मैंने और लोगों के व्लॉग में देखा है। अच्छा आप लोग नीचे कमेंट करके बताइएगा कि ये वाला चौराहा आपने किसके व्लॉग में देखा है। तो इस चौराहा से भी जो है हमें बिल्कुल सीधे निकल जाना है। यही वाला जो हाईवे है ना वो है बरेली वाला हाईवे। 6-7 किलोमीटर तक तो सही थी रोड, लेकिन आगे जो है बहुत ही ज़्यादा ख़राब रोड आ चुकी है एंड शायद आगे सही है। हाँ गाइस आगे तो ये रोड सही हो गई है, तो यहाँ पे फिर से अपनी गाड़ी आराम से चलेगी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है।
तो हल्द्वानी से 10 किलोमीटर तक आगे आए हैं बरेली वाले हाईवे पे। तो ये एक फैमिली रेस्टोरेंट दिखा है, देखते हैं ये वेज है या नहीं है। यहाँ पे थोड़ी अपनी पेट पूजा करते हैं और फिर निकलते हैं हरदोई के लिए नॉन स्टॉप। एक्चुअली बैठे बैठे ना दर्द होने लगे हैं बम हमारे।
यहाँ खाना कैंसिल क्योंकि ये जो है नॉन वेज रेस्टोरेंट है गाइस।
समय है हम किच्छा में और यहाँ से अभी हरदोई है 203 किलोमीटर करीबन करीबन, नहीं तो मेरे को लग रहा है 6 तक तो बज ही जाएगा यहाँ घर पहुँचने में।
बस अब ना हम लोग Uttarakhand क्रॉस ही करने वाले हैं। ये जो रोड चल रही है ना ये है Uttarakhand वाली एंड सामने आपको टोल प्लाजा दिख रहा होगा। इस टोल प्लाजा के बाद ना हमारा उत्तर प्रदेश चालू हो जाएगा। मतलब आप समझ रहे हैं, Uttarakhand ने हमें सिंगल रोड दी और हमारे उत्तर प्रदेश में आते ही हमें 4 लेन हाईवे मस्त मिल जाएंगे। समझ रहे हैं, जलवा है हमारा यहाँ गाइस, जलवा।
Inside lane, missing exits, glued to the pavement.
तो भाई बरेली पहुंच चुके हैं एंड अब जो है बरेली से हमें जाना है शाहजहाँपुर एंड शाहजहाँपुर से हरदोई। टोटली अभी हरदोई यहाँ से जो है 160 किलोमीटर तक पड़ेगा। गूगल मैप के हिसाब से हमें जो शाहजहाँपुर है इधर वाले रास्ते से जाना चाहिए, जहाँ पे ये रेलवे क्रॉसिंग लगी हुई है यहाँ पर से। लेकिन अभी हमने यहाँ पे पूछा तो बता रहे हैं हम इससे ना जाइए, ये वाली रोड ख़राब है, आप इस ऊपर वाले पुल से जाएँ, मतलब कि मुड़ के इस पुल के ऊपर से जाएँ हाईवे से। पुल के ऊपर तो आ गए हैं बट अभी हमको अपनी गाड़ी घुमानी है ना, क्योंकि हमें जाना है इधर साइड। तो इधर तो बीच में ये बना हुआ है, तो देखते हैं आगे जहाँ पे खुला हुआ होगा वहाँ से मोड़ेंगे अपनी बाइक। तो गाइस आगे यहाँ पर खुला हुआ है तो यहाँ से हम मोड़ लेंगे आराम से।
No more waiting for the gun to fire. No more walking through revolving doors. I've gone around once, and I don't need to go around anymore.
तो भाई टाइम हो रहा है 3:50 एंड अब ना हमें ये एक ढाबा मिला है, कृष्णा ढाबा, इस वाले हाईवे पे। तो चलो यहाँ देखते हैं। वैसे ये तो 100% वेज है और मतलब काफ़ी अच्छा ढाबा है यार। ठीक, जय श्री राम, जय कृष्णा। ठीक।
तो गाइस हमारा खाना आ चुका है। खाने में क्या ऑर्डर किया? ये कौन सी पनीर है?
Paneer butter masala.
Paneer butter masala and missi roti butter वाली। गाइस भूख सच में बहुत ज़ोरों की लग रही है इस समय, जल्दी से खाते हैं और फिर निकलते हैं यहाँ से। तो देखो भाई 15 मिनट ना हमने यहाँ पे खाना खाया एंड फ़ोन में बैटरी थी 15% और 15 मिनट में हमारा फ़ोन जो है 61% चार्ज हो गया। यही चीज़ अच्छी है कि आईफोन में ना इतनी जल्दी बैटरी चार्ज होती है, वो बात अलग है खर्च भी जल्दी होती है बट चार्ज जल्दी होती है, ये सबसे अच्छी चीज़ है। और यार आज सुबह तो नहाया भी नहीं, बस ऐसे ही टनकपुर से निकल लिए थे। तो देखो घर जाके सबसे पहले फ्रेश होंगे एंड आज रात का भी व्लॉग अपलोड कर दिया, तो आज भी व्लॉग आपके लिए आ जाएगा। तो गाइस अब यहाँ से निकल रहे हैं और जो नहीं खाना खाने का मिश्री खाई जाती है तो हमने भर के मिश्री खा ली है क्योंकि हमको मिश्री बहुत अच्छी लगती है। चलें गाइस, चलें।
नहीं बैठो।
कैसा लगा मेरा मजाक?
हेलो गाइस, अगर आप भी चाहते हो ना ये जो गाड़ी खड़ी है ना, अगली बार इसमें ट्रिप हो ना, तो ढेर सारे सब्सक्राइब कराओ, खूब शेयर करो और जितना हो सके ना इसे बूस्ट अप करो, ठीक है
जी गाइस, अगर आप सच में चाहते हैं कि अब जो व्लॉग आए इस वाली गाड़ी में आए तो खूब खूब चैनल को सब्सक्राइब करो, शेयर करो, लाइक करो, कमेंट करो।
Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty words. Stop.
तो हमारा ना पेट पूजा हो चुकी है पूरी, पूरा पेट ऊपर तक लबालब भरा हुआ है। एंड अब हम सीधे नॉन स्टॉप चल रहे हैं घर की तरफ, क्योंकि अंधेरा बिल्कुल होने वाला है। एंड हम लोग ये चाहते हैं कि अंधेरा होने से पहले पहले हम लोग बस शाहजहाँपुर पहुंच जाएं, और फिर शाहजहाँपुर के बाद तो अपना एरिया है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं।
ना टू वे रास्ता है तो इधर वाली जो है पूरे में जाम लगी है 4 किलोमीटर तक की, तो हम लोग जो है इधर वाले रास्ते से जा रहे हैं जिधर से लोग आते हैं। बाइक है तभी हम लोग की बाइक निकल जाएगी। देख रहे हो कहाँ तक की यार जाम लगी है
यार, मतलब कि सच में बड़ी दूर तक की जाम लगी हुई है, मतलब कि जहाँ तक की मेरी आंखें देख पा रही हैं ना वहाँ तक की बस ट्रक ही ट्रक लगे हुए हैं।
ये जाम तो ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही यार। मतलब कि जाम हमने भी देखी है, बड़ी बड़ी देखी है, बट ये कुछ ज़्यादा ही बड़ी है। करीबन करीबन नहीं तो 3-4 किलोमीटर हम लोग चल चुके हैं और पता नहीं आगे कितनी दूर तक की है। बात है ये यहाँ पे है रेलवे क्रॉसिंग एंड इसी वजह से ये यहाँ से लाइन लगी है 4-5 किलोमीटर तक की मेरे हिसाब से शायद।
और ये रूट है छोटा, अभी कंस्ट्रक्शन चल रहा है, ये पुल बन रहा है, जिसके चक्कर में थोड़ी थोड़ी गाड़ियाँ करके एक टाइम में छोड़ी जा रही हैं।
हाँ पुल की वजह से। अच्छा,
उधर से भी ट्रक आ रहे हैं, इधर से भी जा रहे हैं, तो इसीलिए थोड़ा सा दिक्कत है।
यहाँ पर तो जाम से छूटे, लेकिन धूल बहुत ज़्यादा है पूरे रास्ते में। मतलब जब से हल्द्वानी से निकले हैं ना, हल्द्वानी से पूरी आगे तक बराबर सिर्फ और सिर्फ धूल ही धूल मिल रही है यार खाने को।
क्या कह रहे हैं? कुछ नहीं, अभी शाहजहाँपुर से समझ लो 10 या 15 किलोमीटर दूर है।
तो हल्द्वानी कब पहुंचोगे?
हरदोई पहुंचने में वही करीबन 1-1.5 घंटा लग जाएगा, 1.5 घंटे से ज़्यादा
तब भी टाइम बताओ।
टाइम। अब हम क्या बताएं, 1-1.5 घंटे जोड़ लो जितना भी अभी टाइम हुआ हो।
हम 8-9 बजे पहुंचोगे आज?
8 बजे से पहले आ जाएंगे, व्लॉग लाइव होने से पहले आ जाएंगे समझ लो।
5:50 हो रहा है एंड फाइनली गाइस अब जो है हम शाहजहांपुर पहुंच चुके हैं। सुबह चल रहे थे नेशनल हाईवे 9 पे, फिर 10 पे आए, फिर 11 पे आए एंड इस समय ना नेशनल हाईवे 30 पे चल रहे हैं। और अब यहाँ से हरदोई सिर्फ और सिर्फ 57 किलोमीटर बचा हुआ है। सब कुछ ना हमारे प्लान के हिसाब से हुआ। हम लोग का प्लान था कि मतलब कि सूर्यास्त होते होते ही हम लोग समझ लो शाहजहांपुर पहुँच जाएंगे और वैसा ही हुआ। तो अब शाहजहांपुर से भी 30 किलोमीटर तक आगे निकल आए हैं। ये ना शाहबाद पड़ता है, शाहबाद से कुछ हरदोई ऐसे ही 25-30 किलोमीटर है। तो अब ना बस जल्दी ही घर पहुंचेंगे।
But I'm proud I tried. I'm glad we had a dialogue.
यार रात के सफ़र में ना कीड़े बहुत उड़ते हैं। ये देखो जो बाइक की हेडलाइट है ना उसके सामने देखो कितने ज़्यादा कीड़े आ रहे हैं। हम लोगों ने तो हेलमेट लगा रखा है तभी हम लोग की आंख में नहीं जा रहे, वरना तो अब तक भाई साहब आंख हम लोगों की बिल्कुल सूज जाती कीड़ों से भर के। तो यार फाइनली 7 बजने जा रहा है एंड अब ना हम हरदोई पहुँच चुके हैं। बहुत घूम ली जन्नत गाइस, अब ना हम अपनी जन्नत में पहुँच चुके हैं जहाँ पर हम छोटे पर से बड़े हुए हैं एंड अपनी पूरी ज़िंदगी जहाँ बितानी है। तो अब अपना हरदोई आ चुका है यार, सच में बड़ी खुशी हो रही है अब।
सो गाइस 6:54 हो रहा है और
अब जाके कहीं हम हरदोई पहुंच,
अब हम हरदोई पहुंचे हैं। और एक ज़रूरी बात, ऑफिशियली हमने आज एक रिकॉर्ड बनाया है अपनी डिस्ट्रिक्ट की तरफ से। हमने एक ऐसा कीर्तिमान बनाया है जो अभी तक ऑफिशियली कहीं पे भी नहीं था, ठीक है।
कहीं पर भी नहीं है।
हम लोग पहले ऐसे राइडर होंगे जिन्होंने, पहली बात तो ये कि यहाँ से Nainital तक जाना भी एक कठिन बात थी, लेकिन Nainital से हरदोई तक का सफ़र एक दिन में कंटिन्यू बाइक से राइडिंग करते हुए अभी तक ना तो आपने कभी देखा होगा ना ही कभी सुना होगा। तो हम लोग बन चुके हैं हरदोई के पहले ऐसे राइडर।
हरदोई के पहले राइडर।
और अगर आपको रियली इसको अप्रिशिएट करना है, अगर आप रियली इसको पसंद कर रहे हैं, तो गाइस जितना हो सके ना उतना ज़्यादा
शेयर करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें एंड अपने हरदोई के व्लॉगर को आगे बढ़ाएं।
कमेंट करें। अभी तो ये शुरुआत है,
और अभी आगे तो असली तबाही तो बाकी है।
आगे रिकॉर्ड और भी बनेंगे।
तो गाइस अब ना मेरे को आपकी हेल्प चाहिए। अगर आपको अभी तक हमारी Uttarakhand की ये पूरी जो सीरीज़ थी एंड हमारे जो Daily vlog आ रहे हैं वो अगर पसंद आते हैं तो आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर अभी तक आपने नहीं किया है। एंड थोड़ी सी हेल्प मेरी और कर दीजिएगा कि आप जो है अपने 5 फ्रेंड्स या 5 फैमिली मेम्बर्स किसी के भी साथ हमारे चैनल को शेयर करें एंड उनसे कहें कि वो आगे और लोगों को रिकमेंड करें।
हम लोग यहाँ पे खड़े होकर व्लॉग शूट कर रहे थे, इतनी देर में गुनगुन भाया का 2 बार कॉल आ चुका है, तो जल्दी से सबसे पहले हम लोग घर चलते हैं यार। फाइनली भाई रीच्ड होम इतनी लंबी Ride के बाद। अब ना Uttarakhand Ride यहीं पे ख़त्म होती है। ग्रेट सक्सेस, जय भोले बाबा की।
तो गाइस रीच्ड होम और अभी नहा धोकर आए हैं। और गाइस पता जब नहा रहता है ना तो मैंने अपने बाल धुले, बालों में से इतना ज़्यादा गंदा पानी निकला है, मतलब बिल्कुल काला पानी, जैसा समझ लो नालियों में बहता है वैसा पानी निकला है, इतनी ज़्यादा धूल वूल भर गई थी। तो अभी तो हमने बाल धुल के ऑयलिंग ऑयलिंग करके सागर दादा भी नहा चुके हैं, हम भी नहा चुके हैं। एंड अपनी ट्रिप ना बहुत ही अच्छी गई। आप लोगों ने जितने भी व्लॉग आए होंगे 4 या 5, मेरे को पता नहीं क्योंकि अब मैं जो हूँ इसको एडिटिंग पे लगूंगा, बट जहाँ तक 5 व्लॉग आए होंगे हरदोई के हम लोग पहले ऐसे बंदे बन चुके हैं जो इतनी ट्रिप लंबी करके आए हैं। गाइस अब ना मेरे को आपकी ये हेल्प चाहिए कि आप अपने फ्रेंड्स, अपने फैमिली मेम्बर्स या किसी के साथ भी हमारी Uttarakhand वाली Ride थी ना, इसको शेयर करें एंड उनसे कहें कि वो आगे शेयर करें। तो प्लीज़ गाइस मेरी ये हेल्प ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि यार पहले ऐसे इंसान बने जो Ride करके आए हैं एंड आपके लिए इतना अच्छा कंटेंट निकाल के लाए हैं। तो गाइस इसीलिए हमारे चैनल को खूब ज़्यादा शेयर करें, खूब ज़्यादा सब्सक्राइब करवाएं। तो गाइस फिर ना हम लोग इससे भी ज़्यादा खूब खतरनाक थ्रिल वाले व्लॉग, मतलब बहुत ही मस्त व्लॉग लाएंगे आपके लिए। प्लीज़ गाइस मेरे को पता है आप लोग शेयर ज़रूर करेंगे, इसलिए जल्दी से जल्दी खूब सारा शेयर करें। एंड इस व्लॉग के नीचे मैं टारगेट देता हूँ 400 कमेंट का। TanishqArmy जल्दी से 400 कमेंट करवा दो इसके नीचे। मतलब कि यार सच में मेरे को तो अभी भी विश्वास नहीं हो रहा है कि हम लोग 48 घंटे के अंदर अंदर पूरी Uttarakhand Ride करके मतलब आ भी चुके हैं। वो बात अलग है काफ़ी ज़्यादा थकान महसूस हो रही है, मतलब इतनी ज़्यादा नहीं, बस पीठ में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है, हल्का सा आंखों में दर्द हो रहा है क्योंकि नींद पूरी नहीं हुई है, बराबर बाइक पे बैठे रहते हैं। आज सुबह 6:30 बजे Ride चालू करी थी एंड घर पहुँचे हैं 7:30 बजे, यानी कि 13 घंटे की नॉन स्टॉप Ride. मतलब कि वैसे Nainital में तो थोड़ा बहुत उतर गए थे बट तब भी टहलते रहे। एंड उसके बाद Nainital से निकले थे 12:30 बजे एंड 12:30 से तो 7:30 तक की यार नॉन स्टॉप Ride चली है, वो तो आप लोगों ने देखी ही होगी। गाइस ये जो लंबी लंबी राइडें होती है ना, बिल्कुल भी आसान नहीं होती जितनी आपको लग रही होंगी व्लॉग में। तो अगर आप लोग बाइक से जाने का प्लान बना रहे हैं तो मतलब अपनी पूरी तैयारी करके जाइएगा, क्योंकि हम लोग की तो कोई तैयारी थी नहीं। देखो मेरे को तो पता ही नहीं था क्या होगा, सागर ने बताया नहीं, हम लोग तो सीधे निकल लिए। बट अगर आप जा रहे हैं तैयारी करके जाइएगा, चादर वादर लेके जाइएगा, कपड़े लेके जाइएगा। हम लोग तो बस वही कपड़े पहन के गए थे, उसी में सब कुछ घूम के आ गया। बताओ फोटो भी मेरी सारी एक ही कपड़े में आई है। लेकिन अगर आपको कहीं जाना है ना Nainital या पूर्णा पूर्णागिरी, तो आप इस समय जाइए, क्योंकि इस समय ना बिल्कुल भी टूरिस्ट नहीं है। इस समय जो है टूरिस्ट वाला सीज़न नहीं चल रहा है, वो दिसंबर में चालू हो जाएगा। तो जाना चाहो तो अभी 15-20 दिन में हो आओ जाके, सच में ना रश मिलेगा ना कुछ मिलेगा और सब कुछ बड़ा बढ़िया लगेगा।
फाइनली भाई अपनी Uttarakhand वाली Ride आज ख़त्म हुई, मतलब सच में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आ गई। वैसे सच बताएं अभी ये Ride बहुत लंबी हो सकती थी, मैं मजाक नहीं कर रहा, करीबन ये 10 दिन तक खिंच सकती थी। बट सागर दादा की छुट्टी ख़त्म हो रही है, सागर दादा को परसों सुबह निकलना है यहाँ से जम्मू के लिए, तभी हम लोग वापस आ गए। वरना आप लोगों को लगता है कि हम इतनी जल्दी आ जाते, इतनी जल्दी जल्दी में सब कुछ किया, बट तब भी जल्दी जल्दी में किया। आपको तो सब कुछ व्लॉग में देखने को मिल ही गया होगा। गाइस कल ना आपको इसी Ride से जुड़ी हुई कुछ बातें और बताऊंगा, क्योंकि आज तो मैं बता नहीं पाऊंगा क्योंकि रात काफ़ी ज़्यादा हो गई एंड हम और सागर दादा बहुत ही ज़्यादा थक गए हैं। तो सीधे अब जाएंगे सो, कल सुबह उठेंगे बिल्कुल फ्रेश फ्रेश एंड बहुत सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें बतानी है, तो कल वाला व्लॉग देखना मत भूलना। तो गाइस इस व्लॉग को यहीं पे एंड करते हैं। अगर व्लॉग पसंद आया हो तो लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलेंगे कल जल्दी ही आपको नेक्स्ट व्लॉग में।
तब तक के लिए गुड नाइट।
तो thank you so much guys, हमारे Uttarakhand Ride के सातों के सातों पार्ट आज ख़त्म हुए। एंड अगर अभी तक आपने Uttarakhand Ride को नहीं देखा है या आप पूरी Ride देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल में जाएं, फिर हमारी प्लेलिस्ट में जाएं, तो वहाँ पे ना मैंने एक Uttarakhand Ride करके पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है। एंड आप ना वहाँ से आराम से प्ले कर दें एंड सारे पार्ट चलते रहेंगे। तो बहुत ही प्यारी सीरीज़ होने वाली है, आप लोग इसे इंजॉय करिए।
Taking risks, I'm casting off without a lifeline. Break away, forget your sober case. Stop dwelling on empty.